नमस्कार प्रिय विद्धार्थ यूग महावर्शिंग असोसेट प्रोफिशर गौवर्मेंट लोहिया कोलेज चोरूग आप सभी एमकों फाइनल एरके विद्धार्थ यूग का स्वागत करता हूँ प्रिय विद्धार्थ यूग आज के इस व्यक्यान में हम वर्क स्टेडी की से संबंदेत कुछ प्रेक्टिकल प्रोब्लम डिस्कस करेंगे जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि वर्क स्टेडी के अंतरगत स्टेडी का यानि समय देन का सबसे बड़ा महत्व होता है जिसमें अपन नोर्मल टाइम और स्टंडर्ड टाइम का पता लगाते हैं नोर्मल टाइम में कुछ आलाउंस से इसको जोड़ने पर स्टंडर्ड टाइम आता है ये भी अपने को पता है और standard time का calculation भी कई दो equation से क्या जाता है जब allowances total time पर यानी standard time पर हो या normal time पर हो दोनों इस्तितियों के अंतरगतापने एक example लेते हुए यह supposed किया था कि कितना standard time आता है जिसका सिदार्थ यह होता है कि उस standard time के अंदर एक unit का उत्पादन हो जाना चाहिए या होगा यह हमारा अनुमान होता है और उसके अधार पर हम यह decide करते हैं कि कितना समय जो है वह स्थम वर्किंग का होगा और कितना समय अलंज से इसके रूप में वेस्ट हो जाएगा यह पूछा गया है कि भी दोनों समीक्रोणों के नुशार प्रमापित समय के गण्णा करनी है और कारी समय और अंतर जो है वह सूट के समय की गण्णा भी करनी है तो यहां पर देखिए है कि टोटल लावर्स ओफ़दी शिफ्ट है टोटल लावर्स ओफ़दी शिफ्ट दस है यूनिट्स प्रोडिूस्त जो है वह तीनसो पचाईस है आईडल टाइंग 15% है पर्फोरमेस रिटिंग 120 पर्सेंट है अलांस इस 10% of standard time है यानि normal time का नहीं है standard time की percentage अपने को दीवी है और calculate करने के लिए कहा गया standard time normal time का formula होता है observed performance into performance rating observed performance का हम पता लगाना है चाहते हैं तो उसका formula होता है time worked upon units produced time worked आपने को दिया हुआ है वो time worked का हम पता लगाते हैं आहां पर कि total time in the shift less idle time जो total time shift में होता हुसमसे idle time को minus करने के बाद working time worked आजाता है तो यहां पर total time 10 गंटे के साब से 600 मिनिट हुए इस 600 मिनिट में से आइडल टाइम पंद्रा परसेंट माइनिस करने पर 510 मिनिट एक्टिल में time worked होता है अब time worked 510 मिनिट हुआ उसमें यूनिट प्रोडुटिस का जब भाग देंगी 350 का तो नॉर्मल टाइम आ जाएगा अब इस जो problem के अंदर अपने को नॉर्मल टाइम भी नहीं दिया हुआ है इसलिए पहले अपन नॉर्मल टाइम के फूर्मुलों को अप्लाई करते विए नॉर्मल टाइम करेंगे और जब नॉर्मल टाइम का पता लग जाएगा तो उ पर अलाउंसेज नहीं दे करके स्टंडर टाइम पर अलाउंसेज दे रखे हैं इसलिए अपन स्टंडर टाइम के उपर जब आउंस दिया होता तो इसकी फूर्मुला जो होता है वो नॉर्मल टाइम उपन वन मानेस अलाउंस होता है नॉर्मल टाइम पर दिया होता तो तो वन प्लस अलाउंस करते हैं अब इस फोर्मुले के नुसार यानि सेकिंड इक्वेशन के नुसार नॉर्मल टाइम उपर आएगा और वन माने से लाउंस नीचे नॉर्मल टाइम अपना 1.75 मिनिट पर युनिट है उसमें 1-10.10 का भाग देंगे यानि 0.90 तो 1.944 मिनिट इस पर युनिट आएगा नॉर्मल टाइम और सुरी स्टंडर्ड टाइम आएगा नॉर्मल टाइम 1.75 मिनिट है स्टंडर्ड टाइम 1.944 मिनिट हो गया तो जो डिफ्रेंस है वो इस का लाउंस में से लाज आता है यहां पर स्टंडर्ड जो प्रोडक्शन होगा वो 1.944 मिनिट में चुकि एक युनिट होती है तो जो वर्किंग टाइम है यानि टाइम वर्कड है वो तो पांसो दस मिनिट ही था तो पांसो दस मिनिट में वास्ता में कितनी इकाई यहां पुत्पन होंगी 262.48 युनिट हम क्या कर करते हैं कि जो वर्किंग टाइम होता है उसके अंदर स्टंडर्ड टाइम का अपना भाग दे देते हैं पर युनिट का तो वो नंबर ऑफ युनिट्स तो बी प्रोड्यूस्ट आ जाती है अब 262.4 युनिट्स प्रोड्यूस होंगी उसको अपन नॉर्मल टाइम से जब म करसे ऑगर नॉर्मल टाइम 2-2 दो और बाकि जो बच गया वह कि गुप में आ जाएगा बाकी जो बच गया वह कि अलाउंत हो जाएगा को बाकinator कि जो मिनिट्स हैं वह कि बाक्राट बचकत जो मिनिट जो मिनिट्स इह रूप में तोटल पांसो दस मिनिटी काम टाइम बर्गड दिखाया था ना तो उसमें से यह बाकी जो है वह अलाउंस के रूप में हो जाएंगी क्योंकि इस पांसो दस के अंदर जो टाइम बर्गड है इसमें अलाउंस इंक्लूडिंग होता है और टोटल टाइम जो था शिफ्ट का वह तो पांसो दस मिनिट काम था लेकिन इस पांसो दस मिनिट के अंदर भी 469 में एक्ट्वल में वर्क वहा है और बाकी 51 अलाउंस के रूप में है अब अपना आते हैं प्रोब्लम नूमबर टू पर प्रोब्लम नूमबर टू भी लगबग इसी तरीकी की जो है वो प्रोब्लम है जिसमें इनिट प्रोडूस्ट 420 है परफोर्मेस रेतिक 135 परसेंट है टॉटल आवर्स 60 है आइडल टाइम 20 परसेंट है अलाउंस 10 परसेंट है और अलाउंस है वो अगर नॉर्मल टाइम पर हो तो क्या सिच्वेशन आएगी और अगर वो स्टेंडर्ड टाइम पर हो तो क्या आएगी तो दोनों तरीके से अपने को ये देखना है चलिए हम दिस्कस करते हैं नॉर्मल टाइम इस इकल टू टू टाइम वर्कड अपॉन यूनिट्स प्रोडूस्ट इन्टू प्रफॉर्मेंस रेटिंग यह हमारे नॉर्मल टाइम का कैल्कुलेट करने का यह कै इसको अपनी यह कहता कि अप्ज़र्ड परफॉर्मेंस इन्टू परफॉर्मेंस रेटिंग करते हैं तो अप्ज़र्ड परफॉर्मेंस टाइम भर्क biss अपॉन उनिट् अपर्फॉर्मेंस प्रोडूस्ट अाब टाइम के लिए वही टोटल टैम इनीडक प्रोड़ो को यह नॉर्मल टाइम आजाएगा और इंटू 1, 3, 5, 100 कर देते हैं 135% की पर्फोर्मिस रेटिंग है तो 9.26 मिनिट पर युनिट इसका नॉर्मल टाइम होता है और अब अपन स्टंडर टाइम एक्वेशन फर्स्ट के नुफसार निकालते हैं तो फर्स्ट इक्वेशन के नुसार तो नॉर्मल टाइम इंटू 1 प्लस अलाउंस होता है तो 9.26 इंटू 1 प्लस 0.10 हो गया अलाउंस तो 10.19 मिनिट पर युनिट आती है 10.19 minute per unit का standard time है normal time है 9.26 minute per unit equation second को अगर आपने देखें तो इस equation के नुसार normal time पर नपर 1 minus salams करते हैं तो इस इस्तिती के नुसार 10.29 minute per unit आता है वो standard time आता है अब आप इसमें अलगले equation के नुसार difference निकालना चाहेंगे तो जैसे 10.19 minute में एक इकाई पादा होती है उत्पन होती है produce होती है तो जो time worked अपना के इसाब से 48 into 60 के अंदर जो है वो कितनी unit produce होंगी और उतनी unit के अंदर अपन 9.26 से multiply कर देंगे तो वो actual में क्या जाएगा वो working का हो जाएगा और बाकी allowance का जाएगा तो इस तरीके से ये जो है वो net रूप से जो ये विसलेशन होगा वो जो idle time minus करने के बाद में जो समय बचेगा हम उसी समय के दो पार्ट करने हैं एक working का और एक allowance का इस तरीके से ये division है वो हो जाएगा और दोनों प्रकार की equation में ये जो है वो answer different आएगा इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि ये जो work study है जिसमें विशेश तोर से time की study का पता लगा जाता है normal time, standard time, idle time, allowance का time, standard production, actual production ये सब चीजें जब calculate होते हैं तो ये decision making में इसका बहुत बड़ा रोल होता है आगे production की cost को कम करने के लिए समय की बचत करने के लिए फाल्तु की activities को reduce करने के लिए इस study का सबसे ज्यादा importance होती है और ultimately ये किसी भी enterprise का किसी भी industry का विशेश तोर से हम कहें तो उसकी profitability को increase करने में इनका बहुत बड़ा roll होता है तो आज के लिए इतना ही आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार